सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं ज्योति सिंह आप सबका एक बार फिर से अपने RiseUP Academy के प्लेटफॉर्म पर स्वागत एवं अभिनंदन करती हूं और आशा करती हूं कि आप लोग बहुत मज़े से होंगे और नए वर्ष की तैयारियां भी कर रहे होंगे। बेटा, नए वर्ष की तैयारियां आप खूब करिए, लेकिन अपनी पढ़ाई को भी थोड़ा समय दीजिए, क्योंकि पढ़ाई से ही आपका भविष्य निर्भर करेगा और आप जितनी अच्छी प्रिपरेशन करेंगे आपका फ्यूचर उतना अच्छा होगा। और हम जो है आज दूसरा मॉक टेस्ट आज लेकर आए हैं। आशा करती हूँ कि आपको पिछला मॉक टेस्ट अच्छे से समझ आया होगा। जो टॉपिक आपको नहीं समझ आया होगा आप उसको एक बार फिर से पढ़िएगा, रिवीजन करिएगा, चीज़ें आपको समझ आ जाएंगी। हिंदी बहुत कठिन नहीं है बेटा, बस थोड़ा सा आप मेहनत करिए, आपको बिल्कुल सब चीज़ें समझ आ जाएंगी। और जैसा हमने अपने इंडेक्स के समय आपको वादा किया था, जब आपने इंडेक्स डिस्कस किया था तो हमने आपको बोला था पहले हम दो प्रैक्टिस सेट करेंगे, उस क्रम में आज हम दूसरा मॉक टेस्ट लेकर आए हैं। इसके बाद हम टॉपिक वाइज चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस करेंगे और उसके आप मैं आपको हैंड रिटन नोट्स भी दूंगी जिनका जिसको आप Telegram Group में जाकर ले सकते हैं। चलते हैं, हम अपना आज की क्लास शुरू करते हैं। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ कौन सा है? हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ कौन सा है? सस्सई, रामलला नहछू, पृथ्वीराज रासो, आल्हा उदल। बेटा इसका राइट आंसर होगा पृथ्वीराज रासो। हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ है पृथ्वीराज रासो। पहले हम सारे ऑप्शन डिस्कस करेंगे। सस्सई की तरफ चलते हैं। सस्सई सस्सई बेटा बिहारी जी की रचना है। बिहारी जी की बिहारी जी की रचना है। ये एकमात्र रचना है बिहारी जी की, एकमात्र रचना बिहारी जी की। इस ये इसमें श्रृंगार रस प्रधान है, श्रृंगार रस प्रधान है। ये बिहारी जी की एकमात्र रचना है सस्सई। दूसरा ऑप्शन रामलला नाचू, ये तुलसीदास जी की रचना है। तुलसीदास जी की रचना, ये तुलसीदास जी की रचना है और ये एक प्रबंध काव्य है और इसमें कौन सा छंद यूज किया गया है? सोहर छंद। ये एक प्रबंध काव्य है, प्रबंध काव्य, और इसका छंद है सोहर छंद, सोहर छंद। चलते हैं अपने तीसरे ऑप्शन की तरफ, पृथ्वीराज रासो, जो कि हमारा राइट आंसर है। ये चंदबरदाई जी की रचना है, चंदबरदाई जी की रचना है। ये वीर रस प्रधान काव्य है, वीर रस प्रधान काव्य है। डी ऑप्शन हमारा आल्हा उदल, ये जगनिक जी की रचना है, जगनिक जी की रचना है। बेटा चंदबरदाई चंदबरदाई जी की जो रचना है, ये इन्होंने जो रचना की है पृथ्वीराज रासो जी की, ये हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है, जिसके लिए इसको ये प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ, ये इसकी संज्ञा जो दी गई है इसीलिए दी गई है क्योंकि ये हिंदी का प्रथम महाकाव्य है। ठीक है। और जगनिक जी की जो ये रचना है आल्हा उदल, मैं आपको आल्हा उदल के बारे में थोड़ी बातें बताना चाहूँगी। एक छोटी सी कहानी। आल्हा उदल दो सगे भाई हैं और इनके बारे में ऐसा कहा जाता है कि ये बहुत ही शक्तिशाली थे। इनको भीम जी का अवतार माना जाता है और ये पृथ्वीराज चौहान जी के समय में थे, बुंदेलखंड के ये लोग थे। तो पृथ्वीराज चौहान जी जब बुंदेलखंड पर आक्रमण करते हैं तो ये दोनों भाई बहुत ही वीरता के साथ पृथ्वीराज चौहान जी से युद्ध करते हैं और घनघोर युद्ध होता है। उस युद्ध का परिणाम क्या होता है? उस युद्ध का परिणाम यह होता है कि इनके छोटे भाई आल्हा जी के उदल जी उसमें वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं, जिसके बाद आल्हा जी इनको बहुत गुस्सा आ जाता है और फिर ये पृथ्वीराज जी से बदला लेने की सोचते हैं और एक और दूसरे युद्ध में ये पृथ्वीराज चौहान और आल्हा जी के से बहुत घनघोर युद्ध हुआ। उस युद्ध का परिणाम क्या हुआ? उस युद्ध में आल्हा जी ने पृथ्वीराज जी को अपना बंदी बना लिया। बंदी बना लिया तो फिर इनके गुरु जी थे एक आल्हा जी के, श्री गोरखनाथ जी, उन्होंने इनको आदेश दिया कि आप इनको छोड़ दीजिए। तो उनके आदेश के अनुसार इन्होंने पृथ्वीराज जी को जीवन दान दे दिया और खुद संन्यास ले लिए। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, समास के पदों को अलग करने को क्या कहा जाता है? समास के पदों को अलग करने को क्या कहा जाता है? पहले तो हम देखेंगे समास क्या होता है। समास दो शब्द, दो सार्थक शब्दों को मिलाकर जब हम उसका मेल करते हैं तो समास बनता है। विच्छेद, पहला हम देखते हैं, पहला ऑप्शन विच्छेद, क्या विच्छेद कहते हैं या फिर बदलाव कहते हैं, विग्रह कहते हैं या फिर विभक्ति कहते हैं। पहले हम विच्छेद देखते हैं। विच्छेद किसका होता है? दो वर्णों का मेल जब होता है तो क्या होता है? संधि, संधि होता है। जब दो वर्णों को हम मिलाते हैं तो संधि होता है, और जब इन्हीं दोनों वर्णों को फिर से हम अलग अलग करते हैं तो फिर क्या होता है? विच्छेद। तो ये ऑप्शन हमारा गलत हो गया क्योंकि ये समास के बारे में पूछ रहा है। बदलाव क्या होता है? बदलाव मतलब चेंज करना, बदलना। और विग्रह, विग्रह क्या होता है? पहले हम समास देखेंगे। दो सार्थक शब्दों का मेल क्या होता है? समास। दो शब्द, सार्थक शब्दों को जब हम मिलाते हैं तो समास बनता है। फिर इन्हीं शब्दों को जब हम इनको अलग अलग करते हैं तो फिर वो विग्रह हो जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन, विग्रह। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। मुझे बाहर जाना है, रेखांकित चिन्ह को पहचानिए। रेखांकित चिन्ह, मुझे बाहर जाना है, रेखांकित चिन्ह को पहचानना है। चलते हैं अपने ऑप्शंस को देखते हैं। ए ऑप्शन पूर्ण विराम, बी ऑप्शन प्रश्नवाचक चिन्ह, सी ऑप्शन अल्प विराम, डी ऑप्शन लघु चिन्ह। अब हम देखते हैं ये ये चिन्ह होते कैसे हैं। पूर्ण विराम ऐसा, प्रश्नवाचक चिन्ह ऐसा, अल्प विराम ऐसा, लघु चिन्ह ऐसा। तो बेटा ये निशान है तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन पूर्ण विराम। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, जहां वाक्य की गति अंतिम रूप ले ले, अंतिम रूप, विचार के तार टूट जाएं, वहां किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? कोई वाक्य जब हम शुरू करते हैं, वाक्य जब पूरा हो जाता है, मतलब जो बात वो कहना चाह रहा है वो बात पूरी हो जाती है, तो वहां पर कौन सा निशान आता है? चलिए देखते हैं। योजक चिन्ह आएगा या फिर अल्प विराम आएगा, उद्धरण चिन्ह या फिर पूर्ण विराम। योजक चिन्ह क्या होता है? योजक चिन्ह, अल्प विराम, अल्प विराम, उद्धरण चिन्ह, उद्धरण चिन्ह। उद्धरण चिन्ह बेटा दो प्रकार के होते हैं, पहला दोहरा उद्धरण चिन्ह और ये एकहरा उद्धरण चिन्ह। लास्ट पूर्ण विराम। बेटा जब कोई वाक्य पूरा हो जाता है उसके बाद कुछ और नहीं बचता है शेष, तो क्या होता है वहां पर क्या आता है? पूर्ण विराम। डी ऑप्शन हमारा सही उत्तर होगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? इस क्वेश्चन को समझने के लिए हम कुछ चीजें देखते हैं। सर्वनाम में पुरुष तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष में कौन कौन से शब्द आते हैं? उत्तम पुरुष में मैं, मैं और हम। मध्यम पुरुष में क्या क्या आता है? तुम। और अन्य पुरुष में यह, वह। इन दोनों को छोड़कर, इनसे बनने वाले शब्दों को छोड़कर बाकी जितने भी शब्द होते हैं वो अन्य पुरुष के अंतर्गत आते हैं। और वाक्य में ये इसको वक्ता कहा जाता है और इनको श्रोता कहा जाता है। बेटा हम क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? तो मुझे बेटा ये उत्तम पुरुष में आएगा, उत्तम पुरुष का सर्वनाम है, हमारा ए ऑप्शन सही उत्तर होगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, हे भगवान मेरी रक्षा करो। दिए गए विकल्पों में से सही का चयन कर रिक्त स्थान भरिए। ये क्या कह रहा है कि ये जो इतने सारे विकल्प दिए हुए हैं इसमें से सही विकल्प चुनकर इस रिक्त स्थान में भरना है। हे भगवान मेरी रक्षा करो। चलिए देखते हैं क्या आएगा इसमें। विस्मयादिबोधक चिन्ह आएगा या फिर क्रिया, सर्वनाम या फिर संज्ञा। बेटा ये विस्मयादिबोधक वाक्य है तो इसमें विस्मयादिबोधक चिन्ह आएगा। इसका सही उत्तर होगा ए ऑप्शन। बेटा हिंदी बहुत ही आसान भाषा होती है और इसको समझने के लिए हमको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती। अगर हम थोड़ी मेहनत करें तो हिंदी भाषा को पढ़कर हम अच्छा नंबर ला सकते हैं और हमारा रिजल्ट जो है हिंदी भाषा बहुत बना भी सकती है और बिगाड़ भी सकती है। हिंदी पढ़ने में हमको बहुत कम समय देने देने के बाद जो रिजल्ट मिलेगा, बाकी और विषयों को पढ़कर हम जितना समय देते हैं उसके तुलना में हिंदी में कम समय देकर हम अच्छा मार्क ला सकते हैं। चलते हैं अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, कोष्ठांकित विराम चिन्ह का नाम क्या है? ये कह रहा है ये जो कोष्ठक में ये चिन्ह बना हुआ है इसको क्या कहते हैं? क्या इसको योजना विराम कहते हैं या फिर अर्ध विराम कहते हैं, अल्प विराम कहते हैं या फिर निर्देशक चिन्ह कहते हैं? पहले हम देखते हैं इन चिन्हों को लिखा कैसे जाता है। योजना विराम बेटा कुछ नहीं होता है। अर्ध विराम कैसे लगता है? अर्ध विराम इस तरह लगता है। अल्प विराम और निर्देशक चिन्ह। बेटा ये जो निशान है ये हमारा बी ऑप्शन अर्ध विराम सही उत्तर होगा।
चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, दो समानार्थी शब्दों की पुनरुक्ति के बीच में किस विराम चिन्ह का प्रयोग करते हैं? ये कह रहा है कि दो समान समानार्थी शब्द, मतलब ऐसे शब्द दो जिनके अर्थ समान हो, वो समानार्थी शब्द होते हैं। तो दो शब्दों के बीच में हम कौन से चिन्ह का प्रयोग करते हैं? चलिए देखते हैं ऑप्शंस। अल्प विराम का, अर्ध विराम का, योजक चिन्ह का या फिर कोष्ठक का। पहले हम ये देखते हैं ये निशान कैसे लगते हैं। अल्प विराम, अल्प विराम, अर्ध विराम, योजक चिन्ह और कोष्ठक इस तरह। अब हम कुछ समानार्थी शब्दों का उदाहरण देखते हैं, जैसे साथ, साथ, जोर, जोर। अब इसके बीच में बेटा क्या सब क्या चिन्ह आता है? इसके बीच में ऐसा निशान लगा रहता है, आपने देखा होगा काफी जगह किताबों में लिखा हुआ इस तरह, तो ये निशान आता है, इसको क्या कहते हैं? योजक चिन्ह। तो हमारा सही उत्तर क्या होगा? योजक चिन्ह। दो समानार्थी शब्दों के बीच में क्या आता है? योजक चिन्ह। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्न में से शुद्ध शब्द बताइए। शुद्ध शब्द क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, उज्ज्वलन। उज्ज्वलन, उज्ज्वलन और उज्ज्वलन, बाकी सबका सेम ही आ रहा है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? उज्ज्वलन राइट आंसर है। चलते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द, मतलब कह रहा है कि इन ऑप्शंस में जो शब्द हैं इसमें से अशुद्ध शब्द कौन सा है, अशुद्ध शब्द ढूंढना है। इस चीज़ को बहुत ध्यान रखिएगा, क्योंकि बच्चे शुद्ध अशुद्ध सब शुद्ध सोच के गलत कर जाते हैं ऑप्शंस। इस चीज़ को ध्यान रखने वाली बात है, ध्यान दीजिएगा। ये अशुद्ध पूछ रहा है, जब इस तरह के क्वेश्चन पूछना पूछे एग्जामिनर तो आपको बिल्कुल बहुत ध्यान से करना होता है, ध्यान दीजिएगा। ये पहला हमारा ऑप्शन प्रादेशिक, माधुर्य, व्याप्त और प्रमाणिक। मैं आपसे चाहूंगी कि आप कमेंट के माध्यम से मुझे इसका उत्तर बताइए कि इसमें कौन सा ऑप्शन गलत होगा। आप कहेंगे मैम इसमें कोई भी नहीं गलत है, बेटा है गलत। ये जो प्रमाणिक शब्द है इसका राइट आंसर डी ऑप्शन है। ये जो प्रमाणिक शब्द है इसको कैसे लिखा जाता है? प्रामाणिक।
प्रामाणिक। बेटा जब हम बोलते हैं तो क्या बोलते हैं? प्रमाणिक। लेकिन इसका शुद्ध शब्द क्या होता है? प्रामाणिक। आशा है आपको समझ में आ रहा होगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, दिन रात अध्ययन, अध्ययन, अध्ययन शब्द करके भी वह प्रथम स्थान न प्राप्त कर सका। नीचे दिए गए विकल्पों में से इस वाक्य में रेखांकित शब्द की वर्तनी शुद्ध कीजिए। शुद्ध करना है, मतलब कह रहा है ये शब्द जो अध्ययन लिखा है ये गलत है। ये चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको, इसमें से जो सही ऑप्शन है वो हमको सही करना है। तो हम देखते हैं क्या होगा। अध्ययन, अध्ययन, अध्ययन और अध्ययन। इसका राइट आंसर होता है अध्ययन। अध्ययन शब्द शुद्ध होता है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, शुद्ध शब्द चुनिए। शुद्ध शब्द इसमें से क्या है? गंगा जल, बेबुनियाद, बड़ा सा, चौपाया। चलते हैं बेटा हम अपने देखते हैं क्वेश्चंस को, इस ऑप्शंस को कैसे लिखा जाता है शुद्ध। गंगा जल, गंगा जल, गंगा जल बेटा इस तरह लिखा जाता है। और बेबुनियाद, बेबुनियाद इस तरह लगता है, लिखा जाता है। और सी ऑप्शन बड़ा सा, ये इसका राइट आंसर है। डी ऑप्शन कैसे लिखा जाता है? चौपाया। इन ऑप्शंस में से ये तीन ऑप्शन हमारे शुद्ध लिखे हैं, ये अशुद्ध हैं, और डी ऑप्शन, सी ऑप्शन हमारा बड़ा सा, ये अशुद्ध है। कैसे है आइए हम देखते हैं ये किस तरह शुद्ध है। बेटा कुछ शब्द होते हैं जिनको जिनको जब हम लिखते हैं तो उनके बीच में ये निशान लगता है। आइए देखते हैं कौन कौन से शब्द हैं। जैसे जैसा, वैसा, यहाँ पे निशान लगेगा, जैसा देश वैसा वेश। जैसे ऊंचा सा, नीचा सा। ये शब्द जब बेटा हम प्रयोग करते हैं तो इनके बीच में ये निशान आता है, योजक चिन्ह। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सही वर्तनी शब्द का चयन कीजिए। ये क्या कह रहा है? ये जो चार ऑप्शंस हैं इसमें से कौन सा शब्द शुद्ध है, किसकी वर्तनी शुद्ध है? देखते हैं हम। अवन्नति, श्रृंगार, मुश्किल, मातृभूमि। पहले हम देखते हैं इसका सही शब्द क्या होगा, कैसे लिखा जाता है। अवन्नत कैसे लिखते हैं? अवन्नत, अवनति, मुश्किल, मुश्किल और मातृभूमि। बेटा हमारा सही उत्तर इसमें बी ऑप्शन श्रृंगार होगा और बाकी इन सब का सही ये होगा। ये उन्नति का विलोम है, उन्नति का विलोम होता है अवनति। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, वचन किसके लिए प्रयोग किए जाते हैं? वचन क्या संज्ञा के लिए प्रयोग किए जाते हैं, सर्वनाम के लिए, विशेषण के लिए या फिर अलंकार के लिए? किसके लिए वचन का प्रयोग होता है? इसका सही उत्तर बेटा होगा वचन संज्ञा के लिए प्रयोग किए जाते हैं। और सर्वनाम शब्द, जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं वो सर्वनाम होते हैं और सर्वनाम और संज्ञा की जो विशेषता बताते हैं वो विशेषण होते हैं और काव्य की शोभा बढ़ाने वाले शब्द को हम अलंकार कहते हैं। तो इसका सही उत्तर हमारा ए ऑप्शन संज्ञा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, यदि मुड़ना अकर्मक क्रिया है तो इसकी सकर्मक क्रिया क्या होगी? क्या पूछ रहा है? सकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया क्या होती है? जिसमें कर्म साथ होता है वो सकर्मक क्रिया होती है और जिसमें कर्म नहीं होता है वो अकर्मक क्रिया होती है। आइए देखते हैं सकर्मक क्रिया क्या है। मोड़, मुड़ जाना, मोड़ना या फिर मुड़वाना। बेटा इसमें मोड़ शब्द क्या है? ये संज्ञा है, संज्ञा। मुड़ जाना ये है संयुक्त क्रिया। क्या है? संयुक्त क्रिया। मोड़ना क्या है? ये है सकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया। और मुड़वाना क्या है? प्रेरणार्थक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया। इसका सही उत्तर होगा सी ऑप्शन मोड़ना। इसको हम एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। उदाहरण देखते हैं हम, सड़क मुड़ गई। अब आप इसमें देख रहे होंगे ये अकर्मक क्रिया का उदाहरण है। अब हम सकर्मक का देखेंगे। सकर्मक क्रिया का, ठेकेदार ने सड़क को मोड़ दिया। ठेकेदार ने सड़क को मोड़ दिया, क्योंकि इसमें कर्म है इसलिए ये सकर्मक वाक्य है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, मैंने मेरे को सुधार लिया है, वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है? क्या पूछ रहा है? अशुद्धि है। मैंने मेरे को सुधार लिया है। देखते हैं ऑप्शंस, क्या इसमें कारक संबंधी अशुद्धि है या फिर सर्वनाम संबंधी अशुद्धि है, लिंग संबंधी अशुद्धि या फिर वचन संबंधी अशुद्धि है। मेरे को, इसमें बेटा इसका सही उत्तर होगा बी ऑप्शन, सर्वनाम संबंधी अशुद्धि है इसमें। ठीक है, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, दादी ने ढेर सारे खिलौने खरीदे, इस वाक्य में प्रयुक्त विशेषण कौन सा है? ढेर सारे खिलौने खरीदे। इस क्वेश्चन का उत्तर बताने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहती हूँ। चलते हैं, समझते हैं, देखते हैं। पहले हम विशेषण देखते हैं कितने प्रकार का होता है। विशेषण बेटा, विशेषण हमारा चार प्रकार का होता है। कौन कौन सा? गुणवाचक, दूसरा संख्यावाचक, संख्यावाचक, तीसरा परिमाणवाचक, परिमाणवाचक और लास्ट चौथा, चौथा हमारा सार्वनामिक, सार्वनामिक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण। बेटा इसमें हमारे जो संख्यावाचक और परिमाणवाचक विशेषण हैं ये भी दो दो तरह के होते हैं। आइए देखते हैं कौन कौन से। निश्चित और अनिश्चित। परिमाणवाचक ये भी क्या होता है? निश्चित और अनिश्चित।
अनिश्चित, अनिश्चित। अब आप पूछेंगे कि मैम दोनों में जब निश्चित और अनिश्चित है तो इसमें दोनों में निश्चित अनिश्चित क्या जरूरत पड़ गई? बेटा जरूरत है इसलिए क्योंकि जब ये इस निश्चित और अनिश्चित की बात की जाएगी तो इसमें संख्या को ध्यान रखेंगे। किसको? संख्या का, संख्या का ध्यान रखेंगे। और बात जब परिमाणवाचक में आएगी निश्चित अनिश्चित की, तो यहाँ पर परिमाण का मतलब क्या होता है? मात्रा। परिमाण का मतलब क्या होता है? मात्रा। तो यहाँ पर हम मात्रा का ध्यान रखेंगे, मात्रा का ध्यान। अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या पूछ रहा था कि दादी ने ढेर सारे खिलौने खरीदे। बेटा खिलौने खरीदे ढेर सारे, इनकी संख्या तो निश्चित नहीं है, क्योंकि अगर संख्या निश्चित हो जाएगी तो वो निश्चितवाचक हो जाएगा, अगर संख्या निश्चित नहीं तो वह अनिश्चितवाचक हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण, क्योंकि इसमें संख्या निश्चित नहीं है इसलिए अनिश्चितवाचक। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। आशा है आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा, शब्द ठंडा हिंदी व्याकरण के अनुसार विशेषण के भेदों की किस श्रेणी में आता है? ठंडा शब्द किस श्रेणी में आता है? हमने अभी जो चार्ट बनाया है हम उस तरफ चलते हैं। बेटा हमारा जो विशेषण का ये पहला प्रकार है गुणवाचक विशेषण। इसमें क्या है? नया, पुराना, ठंडा, गरम, ये सब चीज़ें हमारे गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत आती हैं। तो हमारा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन पूछ रहा है शब्द ठंडा हिंदी व्याकरण के अनुसार विशेषण के भेदों की किस श्रेणी में आता है? तो गुणवाचक विशेषण हमारा देखिए किस ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में। इसका सही उत्तर होगा डी ऑप्शन, गुणवाचक विशेषण। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, शब्द पुराना हिंदी व्याकरण के अनुसार विशेषण के भेदों की किस श्रेणी में आता है? ये पुराना शब्द है, अभी हमने पीछे आपको समझाया, दिखाते हैं आपको फिर से। ये बेटा विशेषण का ये जो प्रकार है गुणवाचक, इसमें ठंडा, गर्म, पुराना अभी हमने समझाया था, तो ये इसमें आता है। तो इसका उत्तर क्या होगा? पुराना शब्द हमारा गुणवाचक विशेषण है। गुणवाचक किसमें है? ऑप्शन डी, डी ऑप्शन हमारा सही उत्तर होगा गुणवाचक विशेषण। आशा करती हूँ कि आप सभी को जो मैंने अभी समझाया वो सब समझ में आ रहा होगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? हमें प्रतिदिन सूर्य नमस्कार करना चाहिए। प्रतिदिन सूर्य नमस्कार करना चाहिए। रेखांकित शब्द, रेखांकित शब्द कौन सा है? प्रतिदिन। इसको पहचानना ये है क्या? चलिए हम ऑप्शन से देखते हैं। ऑप्शन क्या ये उपसर्ग है या फिर अव्यय है, सर्वनाम है या फिर कारक है? उपसर्ग क्या होता है बेटा? उपसर्ग, उपसर्ग वह होता है जो किसी शब्द के पहले लगता है। ये शब्दांश होता है। उपसर्ग और प्रत्यय दोनों शब्दांश होते हैं। ये एक शब्द के पहले लगता है उपसर्ग और जो बाद में लगता है वो प्रत्यय होता है। आइए हम उदाहरण देखते हैं। उपसर्ग, जैसे हम एक शब्द लेते हैं हार। हार, ये हार शब्द है, इसमें हम एक उपसर्ग लगाते हैं उप, हमको क्या नया शब्द मिलता है? उपहार। उपहार मिल गया। तो ये हमारा उपसर्ग, उप उपसर्ग हो गया। अव्यय क्या होता है? अव्यय वह है बेटा जिसमें आ, काल, वचन, लिंग, कारक इन सब का कोई प्रभाव ना पड़े, वो होता है अव्यय। अव्यय अपना उनका अर्थ बदलता नहीं है। अव्यय क्या होते हैं? अब जैसे प्रतिदिन है तो प्रतिदिन में अब देखिए उदाहरण देख से समझते हैं हम। उदाहरण उदाहरण के माध्यम से हम समझेंगे। जैसे राम प्रतिदिन विद्यालय विद्यालय जाता है। राम प्रतिदिन विद्यालय जाता है। दूसरा उदाहरण, सीता प्रतिदिन विद्यालय जाती है। बेटा आप इसमें देख रहे होंगे राम प्रतिदिन विद्यालय जाता है, चाहे राम जाए चाहे सीता जाए, लेकिन इस प्रतिदिन पे कोई अंतर नहीं आ रहा है। ये प्रतिदिन हमारा जिस रूप में पुल्लिंग के साथ लगा हुआ है उसी रूप में हमारा स्त्रीलिंग के साथ लगा हुआ है। क्रिया में देखिए परिवर्तन हो गया, यहाँ पर जाता है, यहाँ पर जाती है। तो बेटा अव्यय शब्द इनके चाहे ये किसी भी लिंग के साथ लिखे जाते हैं, इनका इन पे कोई परिवर्तन नहीं आता है, इसलिए इसका सही उत्तर क्या होगा? बी ऑप्शन, अव्यय। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, दिए गए विकल्पों में से विधुर शब्द का स्त्रीलिंग कौन सा है? चलिए हम ऑप्शन देखते हैं। ए ऑप्शन विधुराइन, बी ऑप्शन विधुर, सी ऑप्शन विधवा और डी ऑप्शन विधुरनी। विधुर का स्त्रीलिंग विधवा होता है, सी ऑप्शन हमारा सही उत्तर होगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, ए राकेश यहाँ आओ, इस वाक्य में कौन सा कारक है?
ए राकेश यहाँ आओ, यहाँ पर कौन सा कारक है? अब इस क्वेश्चन का उत्तर लिखने के, जानने के लिए हमको कुछ चीज़ें आपको समझाती हूँ, समझिए, आप अपने आप उत्तर फिर दे पाएंगे। देखते हैं पहले कारक कितने प्रकार के होते हैं। हिंदी में बेटा कारक आठ प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक और लास्ट संबोधन कारक। संबोधन कारक हिंदी में बेटा ये आठ कारक होते हैं। अब इनके कुछ चिन्ह होते हैं जिनको क्या कहा जाता है? विभक्ति या परसर्ग। परसर्ग क्या कहते हैं? विभक्ति या फिर परसर्ग। अब हम इनके चिन्ह देख लेते हैं क्या क्या होते हैं। कर्ता ने कर्म को के लिए, सॉरी, करण से, द्वारा और साथ। इसमें तीन शब्द होते हैं, से, द्वारा और साथ। संप्रदान का क्या होता है? के लिए। अपादान का क्या होता है? से। बेटा इस से का क्या मतलब होता है? इसमें अलगाव की जब बात की जाती है या फिर रक्षा का भाव होता है या फिर रक्षा का, अलगाव का और फिर इसका भाव होता है, रक्षा का और अलगाव का। संबंध में क्या क्या आता है? का, की, रा, री, ना, नी। ये चिन्ह होते हैं संबंध कारक के। अधिकरण में क्या आता है? अधिकरण में, अधिकरण में क्या क्या आता है? में, पे, पर। ये अधिकरण के तीन चिन्ह होते हैं। और संबोधन में क्या आता है? हे, अरे, हो, ए, ए। बेटा यहाँ पर पूछ क्या रहा था, ए राकेश यहाँ आओ। ये ए शब्द हमारा संबोधन का है, संबोधन कारक का। संबोधन कारक हमारा किस ऑप्शन में है? बी ऑप्शन, इसका बी ऑप्शन सही उत्तर होगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, सीमा कुत्ते से डरती है, इस वाक्य में कौन सा कारक होगा? बेटा अभी हमने पीछे आपको बताया अपादान कारक जो होता है, ये मैंने यहाँ, मैं भूल गई थी लिखना यहाँ पे। इसमें क्या होता है, अलगाव का भाव, डर का भाव और रक्षा का भाव। ये जब तीन बातें की जाती है तो हमारा वहां पर अपादान कारक होता है। तो क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, सीमा कुत्ते से डरती है, इसमें क्या है, डरने का भाव। डरने का भाव जहां होगा वहां पर अपादान कारक। अपादान कारक किस ऑप्शन में है? ए ऑप्शन। ए ऑप्शन हमारा सही उत्तर होगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, वृक्षों से पत्ते झड़ते हैं, इसमें कौन सा कारक है? फिर से वही अलगाव का भाव, ये जो पत्ते हैं ये पेड़ों से अलग हो रहे हैं, इसमें अलग हो जा रहे हैं पेड़ों से, तो फिर यहाँ पर क्या होगा, अपादान कारक। इसका सी ऑप्शन सही उत्तर होगा, अपादान। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, किंचित तत्सम शब्द का तद्भव शब्द बताइए। तत्सम शब्द क्या होता है बेटा? तत्सम का मतलब शुद्ध संस्कृत शब्द, जो मूल शब्द संस्कृत से लिए गए हैं वो तत्सम कहलाते हैं, और तद्भव अशुद्ध शब्द होते हैं। चलते हैं देखते हैं कौन सा शब्द क्या पूछ रहा है, तद्भव अशुद्ध कौन सा शब्द है? परंतु, लेकिन, कुछ, थोड़ा। इसमें तत्सम शब्द का तद्भव बताइए। किंचित का क्या होता है? किंचित शब्द है, इसका तत्सम, ये किंचित तत्सम शब्द है, इसका अशुद्ध शब्द क्या होगा? अशुद्ध शब्द इसका बेटा होता है सी ऑप्शन, किंचित का मतलब होता है कुछ। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्न विकल्पों में से अनेकार्थक शब्द का चयन कीजिए। अनेकार्थक शब्द का मतलब ऐसा शब्द जिसके एक से ज़्यादा अर्थ हों, उनको अनेकार्थक शब्द कहते हैं। आइए देखते हैं किस ऑप्शन में ऐसा शब्द है। ए ऑप्शन नासिका, बी ऑप्शन कान, सी ऑप्शन अंग और डी ऑप्शन नेत्र। बेटा नासिका का क्या मतलब होता है? नाक। और कान का क्या मतलब होता है? कर्ण। अंग का क्या मतलब होता है? शरीर का अंग।
भाग और किसी राज्य का नाम भी एक है अंग। राज्य का नाम है, राज्य का नाम है, नाम है अंग। महाभारत के समय में कर्ण, आप लोग जानते होंगे कर्ण जी का नाम, वो अंग के राजा थे, अंगराज उनको कहा जाता है। और नेत्र, नेत्र का मतलब क्या होता है? आँख। बच्चों आप इसमें देख रहे होंगे कि ये अंग शब्द जो है इसके बहुत सारे अर्थ हैं। इसका सही उत्तर क्या होगा? सी ऑप्शन हमारा अंग। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा, मेरी बातें आप तक पहुँच रही होंगी, चीज़ें समझ में आ रही होंगी। चलते हैं अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है अगला क्वेश्चन हमारा। वे शब्दांश जो शब्द के आरंभ में लगकर नए शब्द का निर्माण करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? ऐसे शब्द जो शब्द के आरंभ में लगते हैं और उनके लगने से नया शब्द बन जाता है वो क्या होते हैं? अभी हमने पीछे इस चीज़ को डिस्कस किया है, उसको क्या कहते हैं? उपसर्ग। जैसे हमने वहाँ पर आपको समझाया था कि हार शब्द है, हार शब्द में हम उप लगा दें, नया शब्द बन जाएगा उपहार। इसी हार में अगर हम वि शब्द उपसर्ग लगा दें तो नया शब्द बन जाएगा बिहार। इसी हार में अगर हम प्र उपसर्ग लगा दें तो नया शब्द क्या मिल जाएगा? प्रहार। तो बेटा ये उपसर्ग हमारे इस तरह काम करते हैं और पूरा अर्थ बदल जाता है। तो उपसर्ग हमारा क्या होता है? जो शब्द के पहले लगता है, ये शब्दांश होता है, शब्द के पहले लगता है वो उपसर्ग होता है। सही उत्तर हमारा बी ऑप्शन उपसर्ग। चलते हैं अपना अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा, सामान्यतया कर्ता क्रिया आदि के सार्थक शब्द समूह को क्या कहते हैं? ऐस पूछ ये कहना चाह रहा है क्वेश्चन में कि कर्ता क्रिया इन सबको मिला के जो सार्थक समूह बनेगा उसको क्या कहा जाता है? उसको क्या कहा जाएगा? वाक्य। इसका सही उत्तर होगा सी ऑप्शन वाक्य। चलते हैं अपना अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा अलंकार शब्दा अलंकार है? शब्दा अलंकार। पहले तो हम अलंकार देखते हैं। अलंकार कितने प्रकार का होता है?
अलंकार होता क्या है? अलंकार काव्य की शोभा बढ़ाने वाले शब्द जो होते हैं उनको अलंकार कहा जाता है। अलंकार कितने प्रकार का होता है? अलंकार बेटा दो प्रकार का होता है, शब्दालंकार, शब्दालंकार और अर्थालंकार। अर्थालंकार। शब्दालंकार के बेटा तीन भेद होते हैं, कौन कौन से? अनुप्रास, दूसरा यमक और तीसरा श्लेष। शब्दालंकार के हमारे तीन भेद होते हैं। तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा था कि शब्दालंकार इसमें से कौन सा है? इसका सही उत्तर होगा ए ऑप्शन, यमक अलंकार। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।